नमस्कार मैं हूँ सच्चेदानंद वसेष्ट सज्जनों दो हजार चोबीस में फरवरी का मेना और मिथुन रासी के लिए कैसा रह सकता है उसकी जानकरियां देने का प्रयास कर रहे हैं शनी आपकी चंद्र रासी से नवम इस्थान में हैं राहू दसम इस्थान में हैं और ब्रहस्पती आपके ग्यारमें इस्थान के अंदर हैं जो ग्यारमें इस्थान के अंदर चोबीस अपरल तक ये रहेंगे इसके पश्चात वो प्रसरासी में प्रवेस कर जाएंगे तो अब इनका जो हैं फलादेस आपको देने का प्रयास कर रहे हैं शनी नवम इस्थान क अपनी रासी के अंदर बैठा हुआ भाग्य की ब्रद्धी करेगा और भाग्य की ब्रद्धी करता हुआ ये आपको उन्नत करेगा आगे लेकर के जाएगा लेकिन भाईयों से जो है टकराव हो सकता है दुस्वन आपके शान तो होंगे दुस्वन समाप तो होगी या कोई से आपको परिशानी उठानी पड़ सकती है यह राहू यहां पर बैठ करके अपनी पांचवी द्रस्टी से आपके धन स्थान को देखते हैं तो धन स्थान में कुटुंब में अर्थात धन का बैह होगा और कुटुंब के अंदर कुछ भी जो है आपसमें टकराव संभव है और प्रोपर्टी से सम्मंदित कोई ना कोई वाद विवाद यह जो है देखने को मिल सकते हैं अब ब्रियस पती आपके ग्यारमे स्थान में है बहुत ही अच्छा फ़ल देने वाले हैं और वो वहां से उनकी जो द्रस्टी है पंचम स्थान के उपर जा रही है आए के स्रो है तो उसमें भी हमको सफलता प्राप्त होगी बाकी पती पतनी के बीच अच्छे संबंद बनाएंगे जिनके संबंद अभी तक नहीं बने हैं उनके संबंद बन जाएंगे यह शादी सगाई उनकी जो हो सकती है अब मैं आपको यह बताता हूँ 20 फरवरी तक आप मासिक द पूरभास के कारोबारी हैं कोई अध्यापक हैं या कोई जो है विद्यारती हैं उनके लिए 20 तारीक तक का समय बहुत बढ़िया है लेकिन उसके बाद जो 9 दिन का समय जो 29 तारीक तक का रहेगा वो राहू का रहेगा वो साउधानी आपको जो है बरतनी होगी अब मैं इंटर्वियू देने वालों के लिए बहुत बढ़िया हैं इस समय पर पढ़ाई में मन लगेगा और रेजल्ट भी आपके जो आएंगे वो अच्छे आएंगे लेकिन 4-5 तारीक इसके अंदर आपको साउधानी बरतनी होगी किसी के साथ कोई विवाद हो सकता हैं और बाक मेल जो है बना करके रखेगा बाकी व्यापारी की स्थिति आपकी बढ़िया रहेंगी अब आगे चल करके और देखते हैं तो आठ और नो तारीक ये स्वास्थ के लिए ठीक नहीं है इस समय पर स्वास्थ का आपको ध्यान रखना होगा विशेश करके कोल्ड संबन्दी जो हैं तकलीपे इस समय पर हो सकती हैं यात्रा इस्थगित करें और इस समय पर कोई नया कारी ना करें दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदा और सोला ये जो आपके साथ दिन हैं इसमें लंबी छोटी यात्राएं भी होंगी कोई आकासी यात्रा भी हो सकती है वायुयान से भी कोई यात्रा हो सकती है कहीं पदों नती आपको मिल सकती है कोई जोइनिंग आपको मिल सकती है और आपका भाग वर्दी के कारे और लाब के कारे आपके बहुत बढ़िया चलेंगे लेकिन उसके साथ दो दिन अर्थात 17 और 18 इस दो दिन को आप बचा करके रखें इसके अंदर कहीं भी इन्वेस्टमेंट ना करें कोई खर्चा ना करें वरना कोई नुकसान हो सकता है धोका ह हो सकता है चीटिंग हो सकती है अब इसके आगे अगर चलते हैं तो 19, 20, 21, 22, 23, 24 और 25 ये साथ दिन घर के लिए मित्रों के लिए संबंधियों के लिए परिवार के लिए और आपके लिए बहुत ही बढ़िया परिणाम लेकर के आने वाला है कोई भी हसी खुशी का जो है व आगे अगर हम चलते हैं तो तारीक 26, 27, 28 इसके अंदर आपको जो है 26, 27, 28 के अंदर कुछ चिंताएं हो सकती हैं और वो चिंताएं अकारण होंगी कोई ऐसा समाचार मिल जाए जिससे चिंता हो गई क्या होगा कैसे होगा लेकिन उसमें चिंता करने की जरूरत नहीं है एक तो उसमें पर दूद और चीनी का आप दान करें बाकी 29 तारीक आपके लिए बहुत बढ़िया है चाए पढ़ने वाले हैं चाए इंटर्विव देने वाले हैं उन सब के लिए ये बहुत ही बढ़िया पीरेड है बाकी जानकारियों के लिए इन नमरों से संपर्क करके कार देले की सेवाएं अरपन करके और जो भी आप जानना चाहते हैं जानकर के लाव उठा सकते हैं नमस्कार